हेलो नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं always new movie updates. Bigg Boss के दो ऐसे कंटेस्टेंट हैं 14 सीजन के, जिनकी आपस में बहुत कम बनती है। सीधे मुंह एक दूसरे से बात भी शायद ये कम ही करते हैं। लेकिन इस बार कुछ ऐसा हुआ कि Rahul रुबीना को कुछ उन्होंने request की और वो भी एक अच्छे लहजे में, और वो भी कंपेयर कर दिया अपनी माता से, यानी कि अपनी माँ से। क्या कह दिया क्या नहीं, सब कुछ आपको बताने वाला हूँ। सब्सक्राइब करें लेटेस्ट update जानने के लिए और हाँ बेल आइकन को भी प्रेस करें। रुबीना और Rahul Vaidya बिग बॉस के सबसे चर्चित contestant Bigg Boss season 14 के। किचन एरिया में हाल ही में हम देखते हैं कि Rahul Vaidya Aly yoni बात कर रहे होते हैं हलवे को लेकर के। जब अभिनव कहते हैं कि आज मैं हलिया हलवा बनाने वाला हूँ, तो ये दोनों बात करते हुए कहते हैं यार मुझे लगता है कि बहुत अच्छा हलवा जो है वो रुबीना बनाती है। पिछली बार रुबीना ने जो हलवा बनाया था मुझे तो बहुत ही पसंद आया था। तो ये बात सुन करके Aly yoni भी कहते हैं यार मुझे भी बहुत पसंद आया था और मैं तो चाहता हूँ कहीं ना कहीं हलवा रुबीना बनाए। तो यहाँ पे Rahul कहते हैं यार मैं तो ये नहीं कह सकता, लेकिन अली तुम ही कह दो। और अली नहीं कहते, अली वहाँ से उठ करके चले जाते हैं। लेकिन कुछ देर बाद Rahul Vaidya जाते हैं रुबीना के पास, जब अभिनव किचन में नहीं होते। तो Rahul कहते हैं कि जिस तरह से तुमने पिछली बार हलवा बनाया था ना, उस तरह का हलवा फिर से बना दो, क्योंकि वो बहुत ही प्यारा था, बहुत ही मज़ेदार था और मुझे वो हलवा खा करके अपनी माँ की याद आ गई थी। तो रुबीना कहती है कोई नहीं, मैं हलवा बना दूंगी और मैं अभिनव को कहती हूँ कि हलवा आज मैं बनाती हूँ। तो कहना कि ये तो साफ़ है कि बीच बीच में सही, लेकिन वो जो इनकी एक टक्कर थी, जो फाइट थी, वो कहीं ना कहीं कम होती जा रही है। दोस्ती का हाथ भी कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि बढ़ता है और अच्छी अच्छी बातें भी होती है, लेकिन ये लाइव फीड में नहीं दिखाया जाता, पता नहीं, बल्कि एपिसोड में नहीं दिखाया जाता, पता नहीं क्यों लाइव फीड में हमें देखने को मिलता है। वेल, आपको क्या कहना है इस पूरे वाक्य के बारे में कमेंट बॉक्स में लिखें। सब्सक्राइब जरूर करें लेटेस्ट update जानने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।